आप सबको मेरा नमस्कार अभी हम लोग क्लास 9 के लिए इंग्लिस लिंग्वेज और लिटेचर के उपर एक सेंपल कोस्टन पर सालव करेंगे टर्वान के लिए तो चलिए सुरू करते हैं तो यह पेसेज है रेट क्रास के उपर Red Cross how hope evolved in June 24, 1859, Emperors, Nepelian 3rd and Prince Joseph I engaged in the Battle of Solferino, commanding a combined total of about 2,70,000 troops on the field for a single day of battle, nearly 40,000 were either dead, injured or missing, many of whom were simply left to die, on the battlefield later, spectators crowded the fields, looking for loved ones, searching for items they could sell and simply taking in the horrors of the battle, a Swiss businessman and social activist, Jen Henry Dunnett who was traveling in Solferino, witnessed all this, तो देखिए इसमें Red Cross के उपर एक passage है कि पताता है कि कैसे विश्वास का जन्म होता है, तो June 24, 1859 में जो Emperor, Nepelian 3rd होते हैं, French Joseph first होते हैं, एक battle करते हैं Solferino में, जहांबे 2,70,000 troops participate करते हैं एकी दिन में, और करीबन 40,000 troops या तो मर जाते हैं, injured हो जाते है और बहुतों को इसलिए छोड़ दिया जाता है मन्य को कि वेटल फिल्ड के लिए बाहर नहीं निकल पाते हैं, बाद में जो इस्पेक्टेटर्स होते हैं, वहां पर भीड़ी कठा कर लेते हैं, और कुछ तो अपने लब्डवन सो खोशते रहते हैं, कुछ आइटम सो को ख ऐस बाहर नहीं को तो एस अज जाता हैं, ऑर कापने का लिए रहतिक लिएक्टाव्स में अपड़ी को खोशते हैं, बाहर नहीं वेट अजाहर इसे दिए चिए फिल्यूट्वन सो खोशते लिए प्रावट पूट ए पृूट रहते हैं, यहां जाहर को सब्सास कि उता हैं वार्स दूरिंग टाइम साफ पार्स आफ्टर दाइट मोमेंट ही रोड़ दा बूक अम्यमोरी आप सॉल्पिरिनो वी चाथ पब्लीक टू किरेट नाइशन हुइच वीच वुड़ असीच दे वुंडे डिकारलेस आप वीच साइट देफार पार दूरिंग टाइम साफ पा का हरण होता है तो इसके बाद क्या करते है दो असफे को लिए उस बाद करते हैं की यो किसे जो घायल हो है नो चाहे किसी भी साइट का हो उसका हेल्प हो जाए तो इसके बाद क्या होता है कि वह एक बूक लिखते हैं हमेमोरी आप सुल्फिरिनो जिसमें वर्ज करते हैं पब्लिक को इस प्रकार का इसेशन वराने के लिए और उनके जो राइटिंग है वह बहुत से बचाने का है, epidemic treatment का है, this effort continues to this day और यह जो effort है आज भी चला आ रहा है One of the easiest way you can help the Red Cross is to make sure you are able to donate blood and make an appointment at the Red Cross website जो सबसे बढ़ी है तरीका Red Cross में help करने का वो blood donation का है But donating blood isn't the only way you can help out, the Red Cross also encourages donating your time if you can That is what the Red Cross wants everyone to know, तो Red Cross में खाली blood देने से ही जो है न सब चीज पूरा नहीं हो जाता है अगर आप सहीं उसका help करना चाहते हैं तो आप अपना समय दे दीजिए, यही चीज Red Cross सबको बताना चाहता है अब question देखते हैं कि how many soldiers part in the battle of Sarfino on June 24 तो हमने भी समझा है कि 2,70,000 थे, यह correct हो जाएगा Question second है, what is the correct order of the information given below, जो correct order information को कैसा है तो first बोलता है कि donate organized camp of volunteers यतो युद्ध के बाद हुआ, second बोलता है Emperor Napoleon third and French Joseph first part of battle, विल्कुल सबसे पहले यही होता है तो यह first में जाएगा Second में देखेंगे क्या होगा कि the book of memory of Salfirino, वाज रिटाने तो बात की बात है Fourth नमबर देखते हैं कि donate travel in Salfirino, यह second है जब war शुरू हुआ तो यह donate जो है टेवल कर रहे थे उसके बाद जब war के बाद वो क्या करते हैं, एक organize करते हैं, यह नते third हो जाएगा और यह जो है book लिखते हैं सबसे बाद में fourth हो जाएगा, ठीक है, तो कौन सा option है देखिएगा तो second, fourth, first और third इसका option de-correct हो जाएगा, हमने इस टो question देखते हैं, the writer आप a memory of Salfirino आज, तो यह जीन हेन्री डुनेट हैं, इसके writer हमने अभी अच्छे से समझा है, तो इसका option de-correct हो जाएगा question number four है, the modern day rate cross does not deal with, जो modern day rate cross है, उसके साथ deal नहीं करता है, तो तो modern day deal cross है, और writing a book के साथ deal नहीं करता है, तो fork option D हो जाएगा, writing a book, भाकि epidemic treatment, register relief, order donation के उफर काम करता है, the most appropriate subheading to the para two of the passages, तो para two में क्या होता है, कि वो जो है, जो rate cross है, उसके लिए वो एक प्रकार से foundation condition बना देते हैं, ठीक है न, तो the contribution आप Jen Henry Do not correct cross के लिए contribution है, वो जो है second para का main चीज है, न सब heading है, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग, the contributions आप Jen, Jen Henry Do not, question number six है, the aid provided by do not volunteers during the battle of salphironov आज, कि क्या help जो है donate के volunteer लोग देते हैं, बेल्टल आप salphironov में, तो क्या करते हैं, पानी और खाना लाते हैं, medical treatment में assist करते हैं, ठीक है, तो इसका first और second हो जाएगा, to write a book, इसमें तो नहीं करते, to give relief in epidemic, यह भी नहीं बताय गया है, तो इसका जो है और blood joyride crash पे दे सकते हैं, तो seven कए हो जाएगा, उसके बाद अगला जो case based factual passage है, इसको पढ़ते हैं, असाल वो करते हैं, कि the Amazon is the world's largest tropical rainforest, it covers an area of nearly 2.8 million square miles, which is about the size of continent of Australia, the Amazon rainforest gets its life from the majestic Amazon river, the world's second largest river, which runs directly through the hut of the region, the rainforest itself is simply the drainage basin for the river and its main type of trees, the vast forest itself consists of whole layers, each featuring its own ecosystem and especially adapted plants and animals, तो यहां पर देखिए, जो Amazon rainforest है, उसके बादे बताया गया है, कि यह 2.5 million square miles से इतना बड़ा है, लगबगास्ट लिए कितना बड़ा है, और यह जो है इसका लाइप को मिलता है Amazon river से और यह दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा river है, और यह उसके बीच से गुजरता है Amazon rainforest से, और यह basically इस river का basin है, जो Amazon rainforest है उसके टाबुटीज का, और यह जो बड़ा forest है उसमें चार लेयर होते हैं, और हर लेयर में अलग अलग rotting vegetation and the bodies of dead organisms which are quickly broken down into nutrients and integrated into the soil, त्री roots stay close to these available nutrients and decomposers such as millipates and earthworms use nutrients of our food, तो जो forest floor होता है उसमें जो सबसे नीचे का region है, और इसमें केवल 2% sunlight पहुचता है क्योंकि उपर में काफी घना जंगल है, और केवल बहुत ही कम plant यहां पे develop कर सकते हैं, और जो forest floor होता है वो पहुत ही rich होत है उसमें जो बहुत जल्दी तूड़ जाते हैं, नुट्रेट्स में और soil में मिल जाते हैं और जो ट्री के root होते हैं इसके आसपास रहते हैं ताकि नुट्रेट्स को अबजारब कर सकें, और अर्थ वर्मोगरे जैसे जो अर्गनिजम हैं उसमें काफी जादा पलते हैं, अर्दुरी, खुत पासमें सब पासके कि अलएब पासमें 一 bạnुट्रेट जाते होते हैं घबन इसके कमथा जेन के तकानितम फलावर्मों ऐसपार में extraordinary अधिक लंडी। उसमें भी केवल 2 से 5% इस sunlight पहुंचता है और यह काफी ज़्यादा शायादार होता है बहुं सारे plant जो इसमें हैं उनके leaves काफी बड़े और चोड़े होते हैं ताकि बहुं ज़्यादा sunlight को अपने में ले सकें और इसके कारण क्या होता है कि हवा उसमें बहता नहीं है इतना ज्यादा घना है वो तो इसके कारण जो प्लांट पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट लिमल पे रिलाय करते हैं दे लेयर अबब दे अंडर स्टोरी इस दे केनपी this is where much of the action in the rain forest occurs many canopy leaves have specially adaptive leaves which form drip trips drip trips allow water to att〜 the leaves which prevents mosses fungi and lichens from occupying the leaves leaves in the canopy are very dense and filter about 80% of sunlight the canopy is where the wealth of the rain forest fruit and flowers grow Bromleet cup like प्लांट्स व्रवाइड ड्रिंकिंग पूल्स फार एनिमल्स एंड बीडिंग लोकेशन से फार फिरी ट्रीप रॉक्स ठीक है न तो इसके बाद देखिए जो लेयर होता है सबसे उपर में वह कनपी कहलाता है और यह जो है न में एकसा नहीं पर होता है इसके पत्ते में ड्र से फंगी और लाइकेंस डेबलप नहीं कर पाते लिफ्स से की उफ़र और एक्टी परसें सलनाइट ये लोग फिल्टर कर लेते हैं और यहीं जो है ना रेन फारेस्ट का सबसे बड़ा वेल्थ जो है माने प्रूट फ्लावर्ट ग्रोल होते हैं और इसमें ब्रोमलीट्स क देख रहे होंगे चीतर को तिया पर बताया है कि कैसे अनिमल जो है उपर में रहते हैं वेंपायर बेट है जगवार इनकॉंडा लेक्ट्रीटिकील है प्रॉघे ट्रिफ्रोग्स है पिर पाइंट्री जो दूनिया की स्पिसीज है और थर्टी तरी पर सेंट है ना यहीं प तोटल साइज 5.5 मिलियन स्क्वेर किलोमेटर है अब चलिए क्वेस्टन करते हैं तो क्वेस्टन है कि अमेजन इस दे वल्स बिलेंग राजस्ट इवर तभी अपने पड़ा इमेजन जो है सेकंड राजस्ट इवर है तिसका आप्शन भी करेक्ट हो जाएगा अब क्वेस्ट रही हो जाएगा क्योंकि इसमें नर्डouve बोलता है और डी बोलता है भैरी फ्यू फ्लांट्स ब्रो इन फारिस्ट फ्लोरा रही बिल्कुल सही य्यक्थ रॉर सिस्ट dziफ में इसमें बिल्ग पर श facultस पान इसमें परेक्ट इन शज अब दे परिस्ट found in the major rainforest star तो जिन परमेसन अभी हमने देखा है तो major rainforest में कौन-कौन से अनिमल पाय जाते हैं तो देखे अभी हमने पढ़ा है कि आमेजरा ज्यक्रेशिट पाय जाते हैं ठीक है ना दी नहीं मिलता है इसमें हमने बियर्न पढ़ा है है टाइगर फाक्स नीं पड़ा है और वाकिंग पांप से भी निपढ़ा है तो जगवार एंड बैंपायर वेट हो जाएगा कि अब कोस्टन नमबर 12 हो जाएगा कि देप्लांट से अंडर स्टोरी है ब्लेंग लिप्स जो प्लांट होते हैं अंडर स्टोरी में वो लार्ज जो अब राट लीप रखते हैं हमने भी समझा इसको तो इसका सी हो जाएगा क्योंकि वहां पे टू से फाइव परसेंट ही सनलाइट आता है कॉस्चन 13 है कि leaves in the canopy filter 80% of the blank in the amazon rainforest तो जो sunshine है उसको filter कर देते हैं 80% का जो canopy में है तिसका आप साने करेक्टर हो जाएगा कॉस्चन 14 है कि why is there very little air moment in the understory क्योंकि understory जो है ना बहुत ही ज्यादा घना होता है तो understory is so thick and also covered with large broad lips इसके काण इसमें हवा को मोमेंट बहुत काम होता है तो इसका आप सान सी करेक्टर हो जाएगा अब question number हम लोग अगला देखते हैं तो अगला जो है grammar और writing की उपर है जिसमें tenses है subject verb, concord है, model सह है, determiner सह है, reported speech है, commands है, request है, statement और questions है तो इसको vice change करना है 15 number question बोलता है कि nancy said तो देखिए nancy said जो reported speech है न वो past in definite में है I may leap tomorrow तो जो I may leap tomorrow ये भी change हो जाएगा इसमें लिए change हो जाएगा कि ये past में change हो जाएगा, present in definite है तो ये past in definite में change हो जाएगा, तो नancy said that she might leap the next day हो जाएगा, तो इसका अपसाने correct हो जाएगा question number 16 देखते है कि केशव said, Rita is very, Rita is busy right now, तो केशव said देखिए इसमें reported speech जो है भरव के second form मतलब past in definite में है, तो केशव ने कहा था कि Rita is busy right now, कि Rita जो है बहुत ज़्यादा ब्यासता है, ऐसा हो जाए sentence इसको convert कर देंगे हम लोग ते हो जाएगा, कि केशव informed that Rita was busy, तो इसका question be correct हो जाएगा, कि so informed that Rita was busy then, अगला question देखते है, question number 17, यह model से के उपर है, कि see blank visit her grandparents house during holidays, तो यह जिसमें देखिए क्या हो सकता है, कि यह might होगा इसमे, क्योंकि वो जो है, might मतलब कभी कबार visit करती है, dare मने तो हिम्मत होता है, art जो होए, obligation के लिए होता है, तो इसमें might हो जा manager, है ना, तो मैं I talk to the manager हो जाएगा, क्या मैं manager से बात कर सकता हूँ, तो इसमें may use होगा, option B, उसके बाद 19, बोलता है, कि a few days later, Munsi Premchand resigned from his job, आप inspectors, आप school, यहां पी ही हो जाएगा, option D, अब question number 5 देखेंगे, जो writing के उपर based है, जिसमें एक diary लिखा गया है, ठीक है ना, तो कुछ गेप से दिये हुए है, 20, 21, 22, 23 और 24, इसको हम लोगों को correct option से choose करना है, तो Mohandas Karamchand Gandhi, known Mahatma Gandhi, was not only a great politician, but also a great social and religious leader, तो Mahatma Gandhi, एक राजनितीक नेता ही नहीं थे, बलकि समाजिक और धार्मिक नेता भी थे, he declared that the highest form of service of the great mother, आगे देखते हैं, was social service, he blinked to the whole world and believed in humanity, ठीक है, तो दिखते हैं क्या option होगा, he blinked, the power of the independence, the message of peace, the power of self-reliance, the power of advocacy, है ना, तो 20 का हो जाएगा, बी, the power of the message of peace है ना, जो संती का संदेश था, उसको बोलते थे वो, कि सबसे ज़्यादा powerful है, आगे देखते हैं, He gave the power of the message of peace to the whole world and believed in humanity, उनको मानाता भी विश्वास था, संती भी विश्वास था, he loved his countrymen very much, so the nation called him Bapu, और अपने देश के लोगों को बहुत चाहते थे, इसलिए देश उनको Bapu बोलता था, अब देखते हैं, Bapu के बाद में क्या होगा, दफादर आप नेशन, दायरान मे These main principles were truth and non-violence, जोनका main principle था, वो सचाही था, और non-violence था, he believed in blank, तो 22 देखते हैं, तो 22 है, unity between Indians and Englishmen, unity of all Indians, universal truthfulness and the equality, बिल्कुल अब भी आए हैं, 22 का option, D हो जाएगा, universal motherhood and love, है न, जो universal motherhood है, और फ्रेम है, उसी की उपरो विश्वास करते थे, इसका option D correct हो जाएगा, उसके बात दिखते हैं, 23 number, तो he was of the opinion that if we had conflict with Englishmen, let us not hate the Englishmen, because both Englishmen and Indian are, तो अगर हम लोगों का Englishmen, लोगों के साथ कोई conflict है, तो हम उनको घरना न करें, क्योंकि दोनों क्या है, तो 23 देखते हैं, इसका, what is the name of 23 में, यह आप spring of the same divinity, आप spring of the Christ, आप spring आप लाट से हुआ, आप spring of the same species, तो 23 का, यह हो जाएगा, आप spring of the same divinity, ठीक है, हम लोग सब एकी, माता पिता के संतान है, तो इसका 23 का यह हो जाएगा, अब नेश्ट देखते हैं, 24 के लिए, कि राष्ट और धर्म से उन्होंने जो अंदराष्टी या बर्दर हुड है, भाईचारा है ना, उसको सबसे ज़्यादा मत तो दिया, तो क्या होगा, 24 में देखते हैं, तो आन जन्वरी 2, 1948, है ना, अक्टूबर 2, 1948, आन जन्वरी 30, 1948, तो जन्वरी 30, 1948 को नाथूराम गोडसे ने उनको गोली लगा दिया था, उनको बुलेट साट कर दिया था, तो इसका अप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, 24 कभी, उसके बाद नेश्ट कोस्चन देखते हैं, जो कि 60 स्टोरी बेस्ट है, जिसमें बिगिनिंग लाइन आउटलाइन क्लूस है, तो फर्स्ट बोलता है, I chose a pipe with a natural hollow stem, though that was longer and broader than the pungi, and met seven holes on the body of the pipe, When he played on it, closing and opening some of these holes, soft and melodious sounds were produced, he played the instrument before royalty, and everyone was impressed, तो उन्होंने एक pipe को चूच किया, जो की काफी जादा प्रकृतिव रूप से पतला तना था, काफी लंबा था, और पूंगी से बड़ा था, उसमें साथ hole किये pipe में उसको बजाया, और बार बार hole को close किया, बंद किया, जिससे बहुत ही सुरीला आवाज निकला, जिसके र करेक्ट हो जाएगा, अब question number हम लोग next देखते हैं, जो 26 है कि what is the name of the new instrument, तो new instrument का नेम है सहनाई, आप सहने करेक्ट हो जाएगा, question 27 देखते हैं कि why watch पूंगी bend from the coat of औरंग जेब, कि पूंगी जो है ना, औरंग जेब के कोट से क्यों हटा दिया गया था, क्योंकि ये where was the new instrument played traditionally, कि ये instrument जो है कहाँ पर बजा जाता था, in temples, mandirों में, in wedding ceremonies, wedding ceremonies में, in auspicious ceremonies, तीन सब जगा में ये बजा जाता था, तो 28 का option दी करेक्ट हो जाएगा, अब second number पढ़ते हैं, a headmaster once told his father, that what Einstein chose as a profession wouldn't matter, because he will never make a success at anything, Einstein began learning to play the violin at the age of six, because his mother wanted him to, he later became a gifted, mature violinist, maintaining this skill throughout his life, but Albert Einstein was not a bad pupil, he went to high school in Munich, where Einstein's family had moved when he was 15th month old, and scored good marks in almost every subject, Einstein hated the school's regimentation, and often clashed with its teachers, at the age of 15, Einstein felt so stiffled, stiffled, there that he left the school far good, a truly beautiful mind, तो देखें, यहां पर Einstein के पर बताया गया है, कि Einstein kid master उसको बोलते थे कि कुछ भी कर ले कभी success नहीं होगा, और उच्छे साल की उमर में बैलीन मजाना शुरू करते हैं, और जीवन पर बैलीन मजाते हैं, लेकिन उसे खराब भी द्यार थी नहीं थे, जब वो हाई स्कूल में जाते हैं, म्यूनिक में, जहां उनका परिवार जाता है, जब वो 15 साल के थे, तो उन्होंने अच्छा स् लिए, क्वेस्टन 29 है, वाट डिद इस्कूल हेड मास्टर से बाउट आइस्टीन, आइस्टीन के बारे में, इस्कूल के हेड मास्टर ने क्या कहा था, तो उन्होंने कहा था कि हो, किसी भी चीज में सक्सेस नहीं कर सकते, तिसका आप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ही मार्क्स इन आल दा सब्जेक्स, तभी हमने पढ़ा कि म्यूनिक की स्कूल में, तो 31 कहे हो जाएगा, म्यूनिक इन इस्कूल, कोस्टन 32 देखते हैं, कि हाउ डिद ही मेंटेन इस्किल, जिवन भरो, एक वाइल इस्किल को मेंटेन कर रहे थे, तिसका आप्शन सी करेक्ट हो लेंगे, कि ये गिप्टेड होता है, गौट का, इसका आप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, अब इसके बाद कोस्टन 34 देखते हैं, उसके लिए हमको थर्ट पढ़ना पड़ेगा, कि देर लूक वाट यू डिड, यू थू थू देम आल डाउन, यू अब दे पेजेज आप वाट दे लगे, यू गिकलेवर ड़ेर, इपोट फण लाए इट वॉक लिकलिंग, वीन तुम्न की उपर लिखा गया है, कि विन को बोलते होए पउयात बोल रहा है कि देखो तुमने क्या किया, तुमने सब को भीक दिया, तुमने पेज को निकाल लिया, तुमने are affected by the wind wind के द्वार्ण कुन effect होते हैं तो विक जो कमजोर होते हैं उनको हवाज उड़ा देता है Q36 है tell a word in the poem which is intonym of police police का intonym क्या होता है तो police का intonym होता है clever police माने मूर्क और क्लिवर माने उसको कि ने परिंद करेक्ट हो जाएगा अब question number हम लोग 38 देखते हैं, उसके लिए पढ़ेंगे the kingdom of fools का passage, the two men were hungry, now that the shops were open, they went to buy some groceries to their astonishment, they found everything cost the same, a single doodoo, तो kingdom of fools है, कि दोनों आदमी भुखे थे, इसके लिए देखा, कुछ दुकान खुले हुए है, तो लोग कुछ गोश्री में चलेगे खड़ने के लिए, तो आशरे से देखा उन्होंने कि सारा चीज एकी किम्मत में है, एक single doodoo का, अब question number 38 देखते हैं, कि why did they visit the shop, कि उन्हों ने साप को क्यों visit किया, तो इसका answer है, to buy groceries, अभी मने पढ़ा, गोश्रीच करने के लिए, तो option B correct हो जाएगा, question 39 है, why were they astonished, वो astonished क्यों हो गये थे, क्योंकि उनको पता चला कि सब चीज एकी किम्मत का है, cost of everything was same, तो option ये correct हो गया, question number 40 है, which of these means the same as astonishment, astonishment का मतलब क्या होता है, तो surprise आसर चकिट हो गये थे, this option भी correct हो जाएगा,